अस्सलाम वालेकुम six class six class last lecture में हमने अपना चैप्टर नंबर वन किया था Social Studies का। आज हम अपना चैप्टर नंबर फिफ्टीन करेंगे सिटीजनशिप राइट्स एंड वैल्यूज़। सबसे पहले हैं इसके ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव में है MCQs। Number one, dash of Pakistanis are Muslims. कितने परसेंट पाकिस्तानीज जो हैं वो मुस्लिम्स हैं? 96.5 या 97.5? तो 96.5 परसेंट पाकिस्तानीज जो हैं वो क्या हैं? मुस्लिम्स हैं, यानी उनका रिलीजन जो है वो मुस्लिम है, इस्लाम है। Number two, to help Pakistan we should dash. कि पाकिस्तान की मदद करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? Option A unfollow rules, rules को फॉलो नहीं करना चाहिए, या बी स्टडी हार्ड के कि अच्छे से पढ़ना चाहिए। तो हमें पाकिस्तान की हेल्प करने के लिए स्टडी हार्ड यानी अच्छे से पढ़ना चाहिए। नंबर थ्री है हमारे पास traffic rules must be obeyed if we want dash. कि हमें ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना चाहिए अगर हम चाहते हैं, क्या चाहते हैं, सेफ्टी चाहते हैं या फिर डेंजर चाहते हैं। तो हम सेफ्टी अगर चाहते हैं तो हमें ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना चाहिए। नंबर फोर है rights and values are important for dash. Option A for all people या फिर सम पीपल। कुछ लोगों के लिए राइट्स एंड वैल्यूज़ ज़रूरी होते हैं या फिर सब लोगों के लिए। तो सब लोगों के लिए राइट्स और वैल्यूज़ जो हैं वो ज़रूरी होते हैं। नेक्स्ट है filling the blanks, dash are taught by our religion, elders and society. क्या चीज़ हमें हमारा मज़हब सिखाता है, बड़े सिखाते हैं और हमारी सोसाइटी जो है सिखाती है। तो वैल्यूज़ जो हैं वो हमारे रिलीजन भी सिखाता है, एल्डर्स भी सिखाते हैं और सोसाइटी भी सिखाती है। नंबर टू है we earn the respect of others by respecting them. कि हम दूसरों की इज़्ज़त जो है वो किस तरह से ले सकते हैं कि हमें उनकी इज़्ज़त करनी चाहिए और इसी तरह से हम बदले में इज़्ज़त ले सकते हैं। नंबर थ्री है the constitution of a country gives special rights to its citizen. के एक मुल्क का जो कानून होता है, कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है, वो अपने सिटीज़न को, अपने शहरियों को एक स्पेशल जो है वो राइट्स देता है। इसके बाद नंबर फोर है all religions teach similar values. के सारे मज़हब जो हैं वो एक तरह की ही वैल्यूज़ जो हैं वो सिखाते हैं। नंबर फिफ्थ है help those people who need support. कि उनकी मदद करनी चाहिए जिनको सपोर्ट की यानी जिनको मदद की ज़रूरत होती है। आगे हमारी मैचिंग है, लिस्ट ए है हमारी Christians, Hindu, Sikhs, value time और चिल्ड्रन राइट्स। और लिस्ट बी है हमारी UNICEF, church, punctual, temples and gurdwara. तो हमने इसको मैच करना है। क्रिश्चियंस क्या हैं, क्रिश्चियंस कहाँ पर जाकर जो है वो अपनी इबादत करते हैं। तो नंबर वन के साथ हम किसके साथ मैच कर देंगे, चर्च के साथ। नंबर टू है हिंदूज़। हिंदूज़ कहाँ पर अपनी जो है वो इबादत करते हैं, तो टेम्पल्स में यानी मंदिर में करते हैं, इसलिए हम उनको टू के साथ मैच कर देंगे। उसके बाद सिक्स है, सिख आपको पता है कि कहाँ पर जाते हैं, गुरुद्वारा में। नंबर फोर है वैल्यू टाइम का मतलब होता है कि टाइम को अगर वैल्यू करना तो हमें पंक्चुअल होना चाहिए। और चिल्ड्रन राइट्स का कौन सा ऐसा इदारा है जो हमें चिल्ड्रन राइट्स के बारे में सारा बताता है, यूनिसेफ जो है, उसके साथ हम इसको मैच कर देंगे।
ऑब्जेक्टिव हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम सब्जेक्टिव की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमारे short question answers. Question number one, why are values important for people? के लोगों के लिए वैल्यूज़ जो हैं वो क्यों ज़्यादा ज़रूरी होती हैं? Values are important for all people because values make life worthwhile and pleasant. कहते हैं वैल्यूज़ सब लोगों के लिए इसलिए ज़रूरी होते हैं कि क्योंकि वैल्यूज़ जो होती हैं वो ज़िंदगी को गुजारने के काबिल और उसको खुशगवार बनाती हैं। Question number two, write any two human rights के दो इंसानी हकूक़ आपने लिखने हैं। Number one, the right to follow one religion, कि हर एक को यह हकूक़ हासिल हक हासिल है कि वो अपना रिलीजन को फॉलो कर सके। The right to have a good job and a good life, कि हर एक को यह हक हासिल है कि वो अच्छी जॉब कर सके और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सके। Name three rights that you think are important for children, कि आपने तीन राइट्स बताने हैं जो आपको लगता है कि बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ऑप्शन नंबर वन है हमारा the right to get a name and nationality, कि हर एक को ये हक है कि उसको जो है वो एक नाम दिया जाए और उसको एक नेशनैलिटी दी जाए। उसके बाद है द राइट टू एजुकेशन, और हर बच्चे को ये हक है कि वो एजुकेशन यानी तालीम हासिल कर सके। क्वेश्चन नंबर फोर है what should we do to run a society smoothly, कि हमें क्या करना चाहिए अगर हम चाहते हैं कि एक सोसाइटी जो है वो अच्छे तरीके से चल सके। To help society run smoothly we should all respect our parents, family and older people even if their ideas different from ours. कहते हैं कि हमें एक सोसाइटी को सही तरीके से चलाने के लिए हमें चाहिए कि हम हर एक की इज़्ज़त करें, चाहे वो हमारे पेरेंट्स हैं, फैमिली है, हमसे बड़े लोग हैं, या फिर चाहे उनके आइडियाज़ हम लोगों के साथ मिलें या ना मिलें, फिर भी हमने सबकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है which beliefs we should obey first, कि हम किस कि हमें किस बिलीफ को जो है वो सबसे पहले जो है वो फॉलो करना चाहिए। We should be obedient first to our religious belief then the law of the land, कि हमें सबसे पहले जो है अपने रिलीजियस बिलीफ जो होते हैं उनको फॉलो करना चाहिए, उसके बाद जहाँ पर हम रह रहे हैं उसके लैंड को यानी उस जगह के रूल्स को जो है, लॉ को जो है, कानून को फॉलो करना चाहिए। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो गए। अब हम लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलते हैं। Question number one, write a note on the importance of respect in a society, कि एक सोसाइटी में इज़्ज़त की क्या इंपॉर्टेंस होती है उसके ऊपर आपने एक नोट लिखना है। To help society run smoothly, वो कहते हैं कि अगर।